नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से नए वीडियो में स्वागत है। साथियों, जैसा कि हम सभी जानते ही हैं कि जिनके पास ayushman card होता है वे लोग किसी भी सरकारी या प्राइवेट हॉस्पिटल में सालाना पाँच लाख रुपए तक का फ्री में इलाज करा सकते हैं। अब सबसे बड़ा सवाल है कि ayushman card कैसे बनता है, क्योंकि जिनके पास है वे तो करा सकते हैं इलाज, लेकिन जिनके पास नहीं है वे लोग का ayushman card कैसे बनेगा। तो मैं आपको बता दूं कि भारत सरकार के तरफ से स्वास्थ्य मंत्रालय जो है उसके तरफ से एक लिस्ट निकाला गया है, एक लिस्ट जारी किया गया था जो 2011 के सेंसस यानी कि जनगणना के आधार पर उस लिस्ट को तैयार किया गया था। उस लिस्ट में जिनका भी नाम है उनका ही ayushman card बन पाता है। ayushman card online apply करके खुद से मोबाइल से बनाया जा सकता है, लेकिन कब? जब आपका लिस्ट में नाम है तो। अगर आपका लिस्ट में नाम नहीं है तो आपका ayushman card नहीं बनेगा। तो यहाँ पे तो सबसे बड़ा सवाल है कि जिनका लिस्ट में नाम है वे लोग तो अप्लाई करेंगे और बना लेंगे। इस पर मैं वीडियो भी बनाया हूँ, अगर आप नहीं जानते हैं तो उस वीडियो को देख करके आप बनवा सकते हैं या खुद से आप ऑनलाइन आवेदन करके बना सकते हैं। लेकिन सवाल यहाँ पे ये उठता है कि जिन लोगों का लिस्ट में नाम नहीं है उनका ayushman card कैसे बनेगा, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका लिस्ट में नाम नहीं है। अब लिस्ट में नाम न होने का कारण यह है कि जब 2011 में जो आर्थिक जनगणना हुई थी उसके बाद से तो जनगणना हुई नहीं है, और 2011 में जो जनगणना की गई उसमें जो भी आपके यहाँ पदाधिकारीगण या शिक्षकगण जो भी जनगणना करने के लिए आए थे तो वे जैसा आपका डाटा लिए वैसे ही डाटा सरकार को प्रोवाइड कर दिया गया। अब यहाँ पे बहुत से ऐसे लोग हैं जो लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं, या यूँ कहें सरल भाषा में कि जिन लोगों को ayushman card की सख्त ज़रूरत है और उनका लिस्ट में नाम छूट गया, अब उनका लिस्ट में नाम नहीं है, उनका ayushman card नहीं बन पाता है, उनको ayushman bharat yojana का लाभ नहीं मिल पा रहा है। बहुत से ऐसे लोग हैं। मैं पहले भी वीडियो बनाया हूँ बिना लिस्ट में नाम के ayushman card kaise banaye, तो उसमें बहुत से लोगों का कमेंट आया कि मेरा तो ayushman card के लिस्ट में नाम नहीं है, मैं ayushman card के लिस्ट में नाम कैसे जोड़ूं या मैं ayushman card कैसे बनाऊं। यहाँ पे बहुत से लोगों ने कमेंट किया है। तो मैंने देखा कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका लिस्ट में ही नाम नहीं है तो उनका ayushman card तो बनेगा नहीं, और लिस्ट में नाम जोड़ने का ऑनलाइन कोई फैसिलिटी नहीं है, तो ayushman card उनका बनेगा कैसे। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि ayushman card के लिस्ट में जो व्यक्ति का नाम नहीं है उनका लिस्ट में नाम कैसे जुड़ेगा, क्योंकि लिस्ट में नाम जब जुड़ जाएगा तो आपका ayushman card हंड्रेड परसेंट बन जाएगा। तो यहाँ पे सबसे मुख्य बात है लिस्ट में नाम को जोड़ना।
तो मैं इसको बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि लिस्ट में आपको नाम कैसे जोड़ना है और साथ ही साथ आपको डॉक्यूमेंट क्या देना होगा। ayushman card बनाने के लिए बहुत से लोग पूछ रहे थे कि योग्यता क्या रखी गई है, उसको भी मैं बताने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें, यानी कि शुरू से अंत तक जब आप देखेंगे तो ही आप समझ पाएंगे कि ayushman card के लिस्ट में नाम कैसे जोड़ा जाता है या ayushman card कैसे बनता है या ayushman card बनाने के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए। ये तमाम जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो पूरा देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं या पहले से चैनल पर वीडियो देख रहे हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर ले, साथ ही वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे। चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। एक बात और है, मेरे टेलीग्राम चैनल और फेसबुक का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पे भी मैं आपको अपडेट देते रहता हूं, तो इसलिए उसको भी फॉलो कर ले। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री ayushman bharat yojana के लिस्ट में नाम को जोड़ने के लिए मैंने पहले भी वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को आपने अभी तक नहीं देखा है तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं कि लिस्ट में नाम कैसे जोड़ा जाता है। हालांकि उसी वीडियो में बहुत से लोगों का कमेंट आया, उन लोगों को लिस्ट में नाम जोड़ने में कठिनाई हो रही है, इसी कारण से मुझे ये वीडियो बनानी पड़ रही है। तो उस वीडियो में बहुत से लोगों का कमेंट आया कि इसमें लिस्ट में नाम नहीं जुड़ पा रहा है या बहुत से और भी कठिनाइयाँ हो रही है। तो मैं ये सारे डाउट को क्लियर करने वाला हूँ कि लिस्ट में नाम क्यों नहीं जुड़ रहा है, कैसे जुड़ेगा, मैं इसको बताऊंगा, जिससे कि आप लिस्ट में नाम जोड़ करके और अपना ayushman card बना सके, जिन लोगों का ayushman card अब तक नहीं बना हुआ है। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि किन लोगों का ayushman card बनता है और किन लोगों का नहीं बनता है, योग्यता क्या रखी गई है। तो मैं आपको बता दूं कि ayushman card बनाने के लिए आपके पास में योग्यता क्या होना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि जिस व्यक्ति का ayushman card बनाना है वह भारत का नागरिक होना चाहिए। साथ ही साथ उस व्यक्ति के नाम से या उस व्यक्ति के परिवार में किसी भी सदस्य के नाम से पक्का मकान नहीं होना चाहिए, चार पहिया वाहन नहीं होना चाहिए, चक्की कल नहीं होना चाहिए, दुकान नहीं होना चाहिए इत्यादि अगर नहीं है तो ayushman card के लिए योग्यता आप हैं। साथ ही साथ उस व्यक्ति को या उसके परिवार में किसी भी व्यक्ति को भारत सरकार का या राज्य सरकार का किसी भी योजना का लाभ अगर मिल रहा है तो ayushman card के दायरे से बाहर रखा जाएगा, ayushman card के लिस्ट में नाम नहीं जुड़ेगा और ayushman card नहीं बन पाएगा। यहाँ पे आयकर का तो दायरा नहीं रखा गया है, लेकिन भविष्य में इसके ऊपर भी विचार किया जा सकता है। और बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका ayushman card के लिस्ट में नाम नहीं है, उनका जल्द ही दो हज़ार बाईस में जनगणना होना था लेकिन हुआ नहीं। 2023 में अगर जनगणना होता है तो उनका नाम यहाँ पे जिन लोगों का छूटा हुआ है ऑटोमेटिक ही जुड़ जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं कि जुड़वाना तो कैसे जुड़वाएंगे मैं बताऊंगा। और डॉक्यूमेंट आपको क्या देना होगा तो मैं आपको बता दूं कि आपके पास वोटर कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, राशन कार्ड होना चाहिए, बीपीएल कार्ड है तो और अच्छा है, अगर बीपीएल कार्ड नहीं है तो भी चलेगा, क्योंकि बहुत से राज्यों में बीपीएल कार्ड को बंद कर दिया गया है। जो लोगों का बीपीएल कार्ड होता था उनको गरीबी रेखा के नीचे तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि समझा जाता था, लेकिन अभी बहुत से ऐसे लोग हैं जो लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं लेकिन उनका न तो बीपीएल कार्ड है न तो उनका आर्थिक जनगणना के अनुसार ayushman Bharat Yojana के लिस्ट में नाम है, उनको आयुष्मान कार्ड की सख्त ज़रूरत है। यहाँ पे स्वास्थ्य मंत्रालय भारत सरकार को इस बात का ध्यान देना चाहिए कि उन लोगों का आयुष्मान कार्ड कैसे बने, उनके लिए कोई ऐसा ऑनलाइन व्यवस्था करना चाहिए जिससे कि उनका डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करके और उनका डायरेक्ट आयुष्मान कार्ड बन जाना चाहिए, क्योंकि वैसे लोग हैं जिन लोगों को आयुष्मान कार्ड की सख्त ज़रूरत है। क्योंकि अभी तक आयुष्मान कार्ड को ऑनलाइन बनाने के लिए बिना लिस्ट में नाम का कोई भी फैसिलिटी नहीं है, कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पे मैं भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्री से निवेदन करता हूँ, विनती करता हूँ कि जिन लोगों को आयुष्मान कार्ड की ज़रूरत है उनका आयुष्मान कार्ड कैसे बने इस पर विचार किया जाए और उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करके जो भी क्राइटेरिया रखा गया है उस क्राइटेरिया के माध्यम से ही उनको आयुष्मान कार्ड प्रोवाइड कराया जाए, ताकि गरीब से गरीब लोग इसका लाभ ले सके। क्योंकि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको आयुष्मान कार्ड की ज़रूरत है और उनको आयुष्मान कार्ड अभी तक नहीं मिल पाया है। चलिए अब जिन लोगों को आयुष्मान कार्ड के लिस्ट में नाम जोड़ना है वे लोग कैसे जोड़ेंगे। साथियों मैं आपको बता दूं कि इस पर तो मैंने पहले ही वीडियो बना रखा है। यहाँ पे डायरेक्ट कोई ऑप्शन नहीं है कि जिससे कि आप आयुष्मान कार्ड के लिस्ट में नाम जोड़ पाएँ। मैंने बताया था उस वीडियो में कि आपको रिक्वेस्ट करनी है कि मेरा आयुष्मान कार्ड के लिस्ट में नाम नहीं है, तो वे रिक्वेस्ट फॉर्म भरा जाता है। अगर आपका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लिया जाता है, आप योग्यता को फुलफिल करते हैं, तो आपका आयुष्मान कार्ड के लिस्ट में जब भी लिस्ट को अपडेट किया जाएगा, अब लिस्ट को कब अपडेट किया जाएगा इसके बारे में तो अभी कोई सूचना नहीं है, लेकिन जब भी अपडेट किया जाता है उस पीरियड में आपका हो सकता है कि लिस्ट में नाम आ जाए तो आपका आयुष्मान कार्ड बन पाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि डायरेक्ट आयुष्मान कार्ड के लिस्ट में नाम जोड़ना है तो ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी ऑनलाइन नाम जोड़ने के लिए फैसिलिटी नहीं रखा गया है। यहाँ पे आयुष्मान कार्ड वही लोग बना पाएंगे जिनका लिस्ट में ऑलरेडी पहले से नाम है, जो 2011 के जनगणना में उनका लिस्ट में नाम लिया गया था वे लोग का ही बन पा रहा है। लिस्ट में नाम जोड़ना है तो आपको वेट करना होगा, कब तक? जब तक कि आर्थिक जनगणना नहीं हो जाती है तब तक। यह वीडियो आपको कैसी लगी, अभी भी आपके मन में किसी भी प्रकार का सवाल प्रश्न है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। चलिए मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।